Hey what's up guys welcome back to another video तो open world games की videos को आप काफी ज़्यादा पसंद करते हो तो आज फिर से लेका है हूँ टॉप 5 open world games for android का एक नया पार्ट इस वीडियो में हम देखेंगे 5 बहुती बड़िया open world games तो वीडियो को एंट तक जरूर देखना जो लिसमें number one game होने वाला है वो तो बहुती बड़िया गेम होने वाला है तो वीडियो को एंट तक जरूर देखना आप लोग यार वीडियो देखते हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो जो कि बहुत ज़्यादा गलत बात है अभी के अभी जाओ सब्सक्राइब करो पास में एक बल आइकन आएगा उसको भी दबा दो जल्दी जल्दी 100K सब्सक्राइबर्स कम्प्लिट करवा दो दोस्तोर इसमें number 5 पे गेम आता है उसका नाम है वाइस ऑनलाइन इस गेम की बात करें तो एक newly launched open world गेम होने वाला है जिसमें कि आपको multiplayer mode देखने को मिलता है इन completely online होगा ये गेम इस गेम के size की बात करें तो 300 MB का size होने वाला है इसमें काफी बड़ा city का map आपको देखने को बिल जाता है जहाँ पर कि आप पूरी city को explore कर सकते हो और vehicles को drive कर सकते हो और online होने वाला है तो आप अपने दोस्तों के साथ में गेम को enjoy कर पाऊगे और इस गेम के अंदर आप अलग-अलग missions भी कर सकते हो और role play कर सकते हो जिसे कि आप gangster बन सकते हो बिसनस man बन सकते हो टैक्सी driver बन सकते हो collector बन सकते हो ऐसे अलग-अलग role play करके आप पैसा कमा सकते हो और उन पैसे का use करके आप जो अलग-अलग गाड़ियां खरीच सकते हो अपनी property खरीच सकते हो तो overall देखा जाए तो बहुती बड़या गेम आपको देखने को मिल जाता है इस गेम की बाद करेंट एक बहुती बड़या open world police simulator game होने वाला जहाँ पर के आप एक police inspector होते है जिसका काम होता है कि चोरों को पकड़ना है और अगर कोई illegal activity करना है तो उसको रोकना है overall देखा जाए तो एक बहुती बड़या गेम होने वाला है अगर आपको ऐसे गेम पसंद हो तो इसको एक बार चेक आउट जरूर करना काफी बड़या गेम आपको देखने को मिल जाता है दूस्तर इसमें नमबर थर्ट पे गेम आता है उसका नाम है गैंक्स टाउन स्टोरी इस गेम की बात करते एक बहुती बड़या ओपन वर्ड गेंक्स्टल गेम होने वाला है जो कि आपको जीटिया जैसा देखने को मिल जाएगा और इसके जो ग्राफी के वो काफी हथ तक जीटिया सेनेंडरे इससे मैच करते हैं लेकिन गेम थोड़ा सा अलग होने वाला है गेम के अंदर आपको काफी बड़ा ओपन वर्ड मैप देखने को मिलता है और स्टोरी बेस्ट मिशन्स आपको देखने को मिल जाते है जिनको कि आपको कम्प्लीट करना होता है अगर आपको missions नहीं करना है तो इदर उदर घूम सकते हो, लोगों से पंगा ले सकते हो, पुलिस से पंगा ले सकते हो, कार वगरा चुरा के घूम सकते हो तो overall एक बहुती बढ़िया open world map देखने मिलेगा आपको और साइस की बात करें तो सिर्फो सिर्फ 710 MB होने वाला है, तो इसको भी एक बार चेक आउट जरूर करना, लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में दूस्तोर इसमें नंबर 2 पे गेम आता है, उसका नाम है Grand Criminal Online इस गेम की बात करें तो एक बहुती बढ़िया GTA सा गेम आपको देखने को मिल जाता है, इसके जो ग्राफिक हो काफी हद तक GTA 5 से मैश करते है, बहुत अच्छे ग्राफिक आपको देखने को मिल जाते है, यह गेम ऑनलाइन होने वाला है तो इसमें आप अपने दोस्तों के साथ गेम को enjoy कर पाओगे, और गेम के अंदर बहुत सारे अलग अलग मिशन से आपको देखने को मिल जाते हैं, इस स्टोरी बेस्ट मिशन से जिनको क्या आपको complete करना होता है, साइस की बात का तो 890 MB इसका साइस होने वाला है, साइस के इसाप से गेम प्ले की बात करें तो या है, वहाँ से डाउन्डोड कर लेना, दूस्तर इस नमबर वन पे गेम आता है, उसका नाम है Jensen Impact, यह बहुत ही बड़िया ओपन वर्ल्ड गेम होने वाला है, जहाँ पर कि आपको ग्राफिक की क्वालिट एक दम नेक्स लिविल की देखने को मिल जाती है, रिसेंटली ये गेम भी लॉंच हुआता है, पीसी के अंदर आपको औरेडी देखने को मिल जाता है, तो पीसी वाला गेम सेम टू सेम आपको एंडरोइड में देखने मिलेगा, सेम पीसी वाला गेम एंडरोइड में मिल रहा है, तो ग्राफिक जो है वो बहुत जादा होने वाला है, जो गेम के जो कट सीन से और जो फाइट सीन से वो बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाते है तो अगर आप एक अच्छा उपन वर्ड गेम ढूंड रहे हो तो इसको एक बार चेक आउट करना साइस थोड़ा सजादा है लेकिन आपको सच में बहुत जादा मजा आएगा तो